पिजनौर से हैं सफी स्वागत है आपका मैडम नवस्टर सर नवस्टर सर मेरे कॉल मेरे कार्डियों मैं बहुत प्रहसान हूं मैंने अब तूपर भी करा कोल कट गई मैं एक तो मेरे दिक्तार ही मैं तो मेरे बात पूरी सुनिय लिखते रहे हैं आप जब तयलू कर देते हो तो मैं सर सर करती रहती हूं मेरे सरवाज नहीं जाती तेरा आपको एक तो मैंने पहले नुकता पुछा था सर आपको यह है जैसे है आप आप आहमला ओरत कहते है तो मैंने फसे गैस बन रही है आपने पहुं नुक्ता प्रका बता दिया सार को उसे पूछनाए उस लेडिस के लिए कभी घरम कर जा मैंने जब उनसे बताया तो बे कह रहीं कि यह पुछ जा जब का नहीं के पूछ दो को बच्छा रहता उनके लिए गैस तन सा तो बच करिया से ठीजादि यह सब्सक्राइब आखर दि कर दरक्तिती है। कि अपने बताई थी। करिया कि आप भगलाएं मेरे वास्तोरी सोंजार को सनू पने आपको और एक बच्ची गे किसी ने बताया कि हमारी बच्ची छोटी गे, साड़े साथ साल की उनके जिसे खुजाते हैं तो निसान हो जाते हैं बच्ची कि तूछ लियो हुग जाने से निसान से जासे बच्ची कि तूछ निसान साथ साल की बच्ची छोटी साल की और इस तरा सवाल इए है इनका सुदर भी होई है गुपनों की जनता वह है तो आरे चॉछ ऑन और नुक्ता बताई की कि आख़ा झाल आख़ा फार। कितनी उमर है? उमर बताए उसकी उमर लड़की की हमारी है पैटी साल ठीक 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 जो इस गूंते की पगड़ती है दरद उसका टैंसें अग्यारा यह नहीं कैसा पता नहीं शादी हो गई उसकी? शादी हो गई उस बच्ची की? ठीक है आप लिख लीजे दिखिए जो बच्ची सर पकड़ती है तो उसको कहें कि ऐसे बैटके ऐसे exercise करें रोजाना तीन मिनट ठीक है इमानदारी से करें तीन मिनट करनी है चाहे तीन बार में करें और ऐसे रखिए यह पूरा यहां तक आ जाता है यह यह भी तीन मिनट हो सकता है दवा की ज़रुटी नहीं पड़े और दवा की ज़रुट पड़े तो एक चुटकी गौन चिलगोजा रोजाना कहाना है एक चुटकी गौन चिलगोजा खा लें और अलसी में मिला कर खाएं अलसी आप जानते ही होंगे अलसी को हलका सा भून के पॉर्डर बना लें एक चुटकी गौन चिलगोजा एक चुटकी ये एक चमच अलसी आदा चमच अलसी में मिला कर और शेहद में मिला कर भी खा सकते मलाई मिला कर भी खा सकते हैं ये बच्ची को देना शुरू करें और देखिए आपके जो पैर मजलन है उसके लिए आप कौन सिया ले रहे हैं इसमें वक्त बहुत लगता है छह साथ महीने तक ले शर्त ये है कि वेस्टन टॉयलेट ऐसा कुर्सी वाला टॉयलेट यूज करें और जाड़ू पहुचा भी ना करें वजन भी ना उठाएं तब आप अच्छी हो सकती है और जिनके नस दबी हुई है ये नस आपके भी दबी हुई है उनके भी दबी हुई है नस दबने सही होता है किसी के जलन होती है किसी के दर्द होता है किसी को सुन होता है किसी को सी लगती है तो जिनके नस दभीवी है उनको भी गौंसिया आदा आदा गिराम खिलाएं उनको बहुत जल्दी फाइदा मम्किन है आपको थोड़ा देर में होने वाला है फाइदा और क्या साथ साल के एक बच्चा है खुजाने पर निशान हो जाते हैं हाँ उनको अलसी को हलका सा पून के और आदा चम्मच अलसी आदा चुटकी खाने का सोड़ा आदा चुटकी एक चुटकी भी नहीं चोड़ा बच्चा है और मिलाएं और उसमें शहद मिलाके मिक्स करके पूरे दिन में बस एक खुराक उनको दे जिया करें बच्ची के फाइदा होना सवाल और था हकीम सब इनका शायद प्रेगनेंट लेडी हैं जिनको गैस और उल्टी बन रही है और देखें यह जो प्रेगनेंसी है यहां पर यह सब चीज़े होती हैं तो एक तो देखें गाउं के पंसारियों के पास वो मिलता है सूखा हुआ आलो बखारा सूखा हुआ या इसिडिटी या बैचेनी या उल्टी से लगे तो एक या दो आलो बखारे सूखे मिलते हैं वो कटे होते हैं या फिर इमली जो भी आसानी से मिल जा आलो बखारा बहुत अच्छा है तो यह दे दिया करें और वैसे तो इसी से फाइदा हो जाना चाहिए फिर भी आपका फोन नहीं मिलता आपको सिकायत रहती है यह काट देते हैं अलागे हम काटते नहीं हमारे हाथ में नहीं होता फोन इसका दूसरा डिपार्टमेंट है तो वहां से आता है वहीं से कटता है तो अगर उस तरह से फाइदा नहीं हो तो धनिया का पॉडर एक चम्मच कहाएं और एक चुटकी खाने का नमक जैतून आता है नमक जैतून एक चुटकी असली वाला ले एक चुटकी दो गिलास पानी मिलाएं और इसको पी लिया करें पुरे दिन में एक बार तो उनको फाइदा होना मुम्किन है भाकिम सभगाई दर्द में दर्द के पेशेंट करते हैं तो दर्द क्या है बेंतिहां होता है और पहले से भी दवाइयों के इस्तमाल होता है तो अगर गौँशिया धीरे धीरे करकी अराम देता है तो क earrings को समझ में भी नहीं आ पाता होगा की अराम मिल रहा है कि गौंस्या की अजीब तासिब है की हम लोग hundred लाखों लोगों पर आजमा हैं मैं साती तोर पर कभी लेता हूं कुई सब रोग मुझे भी हो सकते जो दूसरें हो लिए तो मैं तो दो चार खुराक लेता हूं मैं टिक हो जाता हूं लेकिन मैं मरीज से कहता हूँ कि आपको साट आठ दिन के बाद फाइड़ सुरू होगा और आपको तो चार महीने खाना होगा। यह और बात है कि मुझे मैं तो जैसी कोई रोग सुरू हुआ या फोरण ले लेता हूँ। आप बहुत पुराने मरीज होते हैं तो मैं आप से कहता हूं साथ आठ दिन बाद फाइदा शुरू होता है वो भी दो सूरते हैं या तो दडत कम होने लगता है या बढ़ने लगता है दोनुशूरतों में फाइदा होता है दडता है तो पिर ... हفتہ तक बढ़ता है फिर कम भी होने लगता है तो जिन को दर्द बढ़ जा है वो दर्द की दवा के साथ ले गौंसिया और मैंने अपने जीवन में इतना अच्छा रॉ मैटेरियल नहीं देखा मेरी तकरीबन चालिस साला अनुभव है मुझे कि जो इस कदर फाइदा करता हो लेकि फिर भी किसी को फाइदा नहों तो मैं जिम्मेदार नहीं ये भगवान ने एक अजीब चीज बनाई है और इतियात भी लाजिम मैं जो मैं बताता हूं लेकि ये जो क्योंकि कुदरती एक रौ मैटेरियल है एक गौन्द है जो असली मिलना जरूरी जिसको फाइदा नहीं हो तो वो जी देखें कि नकली तो नहीं है उनके पास सच कर ले मेरी यूटीव पर कैसा होता है गौन्सियार हकीम स्लिमान खान नाम से यूटीव पेज को लाइक कर ले सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी तरफ से रोजाना आपको दो चार नुश्के बेजे जाते हैं जो लोग भी हमारे वीवर्स हैं तो उसको लाइक सब्सकाइब कर ले तो वो देखने कैसा होता है फेस्बुक पर भी मेरा यही पेज है हकीम सुलिमान खान और यूट्यूब पर भी वहाँ से आप सवाल भी कर सकते हैं आपको जवाबाद भी दिये जा सकते हैं बहुत जरीय हैं अब तो मेरी और आपकी जो बात होती है कारी करम में लाइव वो हम उसी पर डाल देते हैं ताके वो सच्ची बात आप तक पहुंच जाए और आप समझ जाएं कि यह कारी करम की जो कटिंग डाल देते हैं इसके तो सारे नुस्थ को उसी पर जाते हैं बातचीत आप से ही होती है जवाबात मेरे होते हैं लेकिन असली दवाएं लेंगे तो फाइदा होना मुमकिन है दिल्ली से हैं अशोग जी अशोग जी आप लाइन पे हैं सर नमस्कार मैंडम जी मैंडम जी मैंने गौन मोरिंगा सफेद वाला और जयतुम का सिरका मगाया था ठीक है सर अशोग जी आपका बात पूरी कर लीजे तो उसमें मुझे कोई परेज तो नहीं कोई करना है किस तीज के लिखा रहे हैं विजे लीवर के लिए बताया था है थीक ठीक बहुत ही अच्छा कर रहे हैं आप उसे ले रहे हैं फाइदा भी शुरू हो गया अच्छी चीज है लीवर के लिए और ऊफेट से परेज लीवर की कोई परेशानी हो लीवर बढ़ गया हो लीवर जान्डिस हो लीवर ठीक से काम नहीं करता हो तो एनिमल फैट से परेज करना चाहिए एनिमल फैट घी में भी होता है मक्खन में भी होता है और दूद में भी होता है और मीट में भी होता है ये चर्बी एक ही सी होती है इन सब में मीट में भी और दूद में भी और घी में भी तो इस से परेज करें अच्छा वेजिटेबिल ऑइल है इस्त बाल करें जब तक आप उकमल अच्छे ना हो जाएं जो एम पी से हैं निशा स्वागत है मैम आपका हाँ सर वो सर आपने मुझे उसका बताया था बोले होने के लिए बाल किया है बच्छा है बच्छा एक और था सर हमको ना पीस्टिवडी का प्रॉब्लम था तो आपने इसके लिए हम को अलसी ना मगजे तो खाने का सोड़ा बताया था हमारा दिक्टती है कि ना सर वेट में मैं तो बिलकुल कम में हो तो वेट बढ़ता ही जा रहा है तो उसके प्रेट च्छाने थी तो उसके लिए कुछ ना था हूँ ठीक ठीक है वेट लॉस के लिए डाइट कंट्रॉल जरूरी है जितनी आपकी खुराक है उससे आदी खुराक कर दे और बगएर दवा के भी आपका वेट कंट्रॉल हो सकता है देगी बहुत आसान है मैं जब वेट कम करता हूं अपना तो कोई दवा नहीं लेता दवा तो मजबूरी है तो मैं सुबह को एक प्याली डाल चब मस्चे का लेता हूं या पी लेता हूं दुपहर को एक फल कोई खाता हूं एक सेब या एक अमरूत ये और शाम को खाना खाता हूं जो जितनी मेरी खुराक है उस से आदा तो रोज आना तोल के मैं पचास गिराम या सो गिराम कम हो जाता हूं जतना चाहूं वजन कम कर लो यह डाइट कंट्रॉल इसमें किसी दवा का दखल नहीं हाँ पैदल भी चलता हूं एक गंटा पानी भी पांच गिलास पीता हूं गरम यह बगएर कभी आप अच्छे हो सकते हैं और बच्चा देखो इसके लिए एक जीरे का सिर्का भी आता है असली ले दो दो चमच दो तीन बार ले सकते हैं खाने से पहले खाने के बाद इससे भी वेट लोस के लिए बहुत फाइदे बन थे और भी बहुत नुस्खे हैं और के सवाल थ असली सवाल दो रह गया. जिनको गन्हिपने का जूस ना मिले. तो गन्हिपने का गुड आता है. पिला पिला होता है. आप तो बच्चे हैं, पता नहीं جानते हैं, तो पानशारी केहां मिलता है. तो वह उस गुड से को पानी में खोल ले. और गन्या जितना गन्या का जूस जितना मीठा होता है इतना मीठा कर ले उसे जायकेदार बनाने के लिए उसमें नीबू भी निचोड सकते हैं तो जायकेदार हो जाता है जब तक गन्या नहीं मिलता है तो उस से ले तो यह वही काम करेगा और जब गन्ना मिलने लगे तो गन्ने के जूस से लें काफी फाइदा होता है मेरा आजमाया हुआ है आप इस्तमाल कर सकते हैं